एक एवी जग्या जे विग्नान ने आपे छे पड़कार कोई कहे छे कुद्रतनी कराबत तो कोई कहे छे भगवान ना छे आशिरवाद शू छे आज थर्ड नों महत्वा क्या आवेली छे आज जग्या शू छे तेनू रहस्य चालो आजे तमने ले जओ एजग्या पर आने उठ्षे एज रहस्य पर्थी पर्दो अमे विचार साथे निक्ड़्या के खरे खर शू एस थर्ड विग्नान ने पड़कार आपी रहू छे कैम लोकोनी आस्था तेनी साथे जुडाईली छे शा माटे लोकोई इस थर्ड ने पूजेश आ तमाम सवालों साथे अमारी आस्थफर शरू थाई अमदवाद थी बैक ल्लाक ना अंतरे आवेला अस्थर पर पहुँचता पहुचता आवा तो अनीक सवालों अमारा मन मा फर्ता हता जे अमारे जानी आपने पन ए जवाब ना उत्तर आफ़ा ना हता आच अमतकारीक स्थर जोवानी अने जानवानी तालावेली मा 200 किलोमेटर नू अंतर क्यारे पसार थाई गयू खबर न पड़ी अने आमे पहुच्या ए चमतकारीक जग्याए जी आवेला चे गरम अने ठंडा पाणी ना ज़रा आमतो गुजरात मा घणी जिग्याए गरम पाणी ना कुंड आवेला चे अने तेमा नोज एक आस्थड एले टू आगा गोधरा अमदावाद रोड पर गोधरा थी 15 किलोमेटर दूर आवेलो चे टू आगा कुद्रत ना सानिध्यमा वसेलू आ नानकडु गाम आ कुंड नाली धे प्रख्याच्छे तुआ खरे अमें इस्थड पर पहुंची गया चे जी रहस्य थी भरपूर चे अमदावाद थी 105 किलोमेटर दूर आवेलू चे आस्थड असपास आ ग्राम्य विस्तार छे अने ग्राम्य विस्तार निवच्चे जे मारी पाश्वड आप जुई रहाचो के एक नानकडी आ जग्या छे परंतु आ नानकडी जग्या छे रहस्य थी भरपूर कईयो एवू रहस्य छे जे जानवा माटे अने जनावा माटे हुँ अहिया पहुंची छो चालो आपने जनावू अमेज यारे थोड़ा पगत्या नीचे उत्री ने पहुंचिया तो अमने नजरे पड़िया किटला कुंड आस थर्ड ने राम कुंड नाम अपायू छे जिया एकसो आठ नाना मुटा कुंड आवेला छे एवो मनाई छे के प्रभु रामे अहीं तीर मारी ने कुंड नो निर्मान कराव्यू हतू जिया वहली सवार मा किटला क लोको आ कुंड ना पाणी थी स्नान करता अमने देखाया अमने थयू के आठली कड करती टाढ मा खुली जग्या मा श्रू लोको ने ठंडी नथी लागती ते पन खुल्ला कुंड नो पाणी तो किटलू ठंडू होई जिस सवाल अमने थयो ते आपने पन थतो हशे परन्तु आ सवाल माज तेनो जवाब हतो अने आ पाणी माज छोपाईलू छे एर रहस्या जे लोको नहीं स्नान करी रहा छे ते वार आफरती एक के कुंड माथी पाणी लई स्नान करे छे तुमारी पाजर आप जे जोई रहा छो ते राम कुंड छे कहवा मा आवे छे कि राम भग्वाने आकुंड ने बनाव्यों हतो और तैमा 108 आकुंड छे नाना मुटा जे कुंड आपजुई रहा चे 108 चे केटलाक मा गरम पाणी आवे छे अने केटलाक मा ठंडू आपने थतु हश्टे क्या आवी अवावरू जे ग्याए गरम पाणी क्या थी आवे छे एज तो सवाल छे क्या गरम पाणी आवे छे क्या थी आने लोको जे कई रहा छे तेमा केटली सत्य ताच चालो आपने खुद अमें कुंड नी नजीक पहुंचिया तो अमें जे जोयू तैने अमने विचारता करी दिधा अहीं पाणी उकडी रहू हतु आ कुंड माथी बाफ सतत निकरती हती जाने के गैस के चुला पर पाणी नू तपेलू मुक्यों होई अने पाणी गरम थाई ते रिते एटलूज न पाणी माथी पर पोटा फूटी रहा हता आ बध्धु जोय हवे अमारी उत्सुकता वद्वालागी अमें कुंड पासे जे ने ए जोवा ने चकास्वा मांगता हता के जियां थी वराड निकडी रही छे ते पाणी खरे खर केटलू गरम छे आम तो बधा थी माहीती भी मेरी चे कुगल्स परती भी देख्यू चे मैं परती भी देख्यू चे और यामी नमन भी बहुत मज़ा वी चे कारें के अलग-अलग प्राकना अलग-अलग पानी जो थोड़ गरम चे वदारे गरम चे ओचू छे ठंडू छे अनने के वाई छे आए 108 चे के अनने के बहुत मल रीते छे अनने यामी नमने मिटली मन्थी मानन भी थोई के जाने के सियाड चे पन गरम पानी देख्या अलग चे अनने अम्खरे घरम अनने खूस वी थाय चे तो पर यहे आराम भगमान ना राम भगमान यावे ताता नों वास्ते ने पाणी ना कुंड आविला चे, जे माथी मूटा भाग ना कुंड मा गरम पाणी आवे चे, आमे कुंड नी नजी गया तो सतत धुमाडू उर्तो होई तिवा द्रश्यू दिखाया। पन सतत वराड निकड़ी रही चे, ले एटलू गरम आपाणी छे, आपाणी थी, फक्त एकलू आपाणी लो तो आपाणी थी कोई नई ना शके, कारणके एटलू वदू सतत उकड़तु पाणी छे, अंदर थी पर पूटा पन निकड़ी रहा चे, लेके जाने, नीचे कोई आग लगावी होई अने सतत पाणी उकड़तु रहे, ए रितनो आपाणी छे, आश्यरेनी वाद तो ए छे, कि आ कोणनी नजीक पहुशताज, अमने ठंडा अने गरम पाणी ना जहरा जुवा मड़्या, ते पन साव थोड़ा अंतरे, हवे आ पाणी ने आपणे जकासवानु परहेतना करिये के केटलू गरम छे, हुँ आ पाणी अडि ने जोई रहे छुवानु परहेतना करिये, जिरीते इंँआ बाफ निकड़ी रही छे, आप जोई श्रकोँ चो, आ पाणी सक्खत गरम छे जेरी ते आपने आम आपने ठंडू पाणी उमेरी न पच्छीन आहिए तो नवाई आ एकला पाणी ये नवाई एवो पन न थे टलू गरम आ पाणी छे तेम छेता हुँ ट्राइ करू छू के अडाडवानों के टलू गरम छे आपने जोहिए सक्खत गरम लागी रही हुँछे आ पाणी उकड़तू जे पाणी होई ते प्रकादनों आ पाणी छे अने एवो केवाई छे क्या पाणी हजी ओछू गरम छे आ जे पाणी जे चे जेमाथी परपोटा निकड़ी रहा चे ए सवथी गरम पाणी छे एले आ पाणी तो कदा मारा शरीर ने परन्तों आई याज आप जोई रहा चो के आमाथी पन आजे लोटो जोई रहा चो तमे आजे तेमाथी पन वराड निकड़ी रही चे ले पाणी जे में बार काड़ी उछे तेमाथी पन जो वराड निकरती होई तो आप समझे शको चो के केटलू गरम आ पा हवे ए जुओ क्या पाणी आवे छे क्या थी। पाणी आवे छे पाणी आवे छे पाणी आटला उचाता पमान पर पाणी ने गरम राखे छे। 108 कुंड मा थी मुट्टा भागना जे कुंड छे तेमा गरम पाणी आवे छे। परन्तु केटला केवा कुंड पन छे के जिया नॉर्मल पाणी छे अने नॉर्मल पाणी पन काया प्रकानू छे आपने बता विश्के आज ये आप कुंड जोई रहा छे। आ कुंड मा गरम पाणी आवे छे। जे बाख पन निकडी रही छे वराड निकडी रही छे आप जुई रहा छे। परन्तु एनी बाजु मा जे कुंड आवे लो छे तेमा ठंडू पाणी आवी रहुछे। आ बन्ने वच्चे नू अंतर केटलू छे। एक फूटर जेतलू अंतर चे आपने डगला थी एने गणी शुआ। एक डगलू छे आ बीजू डगलू छे। बस आ बै डगलानू छ अंतर चे गरम अने ठंडा पाणी नी वच्चे। आज ये पाणी चे तेमा नॉर्मल पाणी आवी रहुछे। एले आज एक रहस्य चे गरम अने ठंडा पाणी ना जहरानू। जहां थी गरम पाणी निकले चे। जी हां तैने कुदरत नी भेट कहिए तो पणो चुना थी। आ गरम पाणी माचे चामली ना रोग नी दवा। जे डॉक्टर न थी मताली शक्ता ते चामली नो रोग आ पाणी मताली देचे। पन तैनी शरत चे। आमाटे पाँच रविवार भरवा पड़े चे। इटले के सडंग पाँच रविवार जो कोई व्यक्ती अहीं आवे अने आ पाणी थी स्नान करे तो तैनी चामली नी बिमारी दूर थाय चे। प्राकृतिक धरोहर ना रूप मा आ कुंड सवनी आस्थानु केंद्र बने उचे। अहीं जमीन माथी गरम पाणी ना जरा सतत फूटे चे। आवा जरा आगड नाना मूटा कुंड बनावा माव्या चे। गुंड नी पाली पर बैसी कुंड ना पाणी थी स्नान करी अमे रोज सवारे अमे नावा आइ आ इछे। रोज सवारे अम्हारida ना जरे अमारू गंदी झालो एकटले शी आलो एकले शीलामा मा जरा एकले आमे शीलाम करी आना रोज आया। रोज सवारे बेलला आवी जाये। जे वीक्षे होचे कि एगड नावा तỳा estemखे। एक आ कुंड ने कैम राम कुंड नाम अपायू तैनी पाचर पन एक मानलेता छे जे अहीं आवता लोको पासी थी अमने जानवा मड़ी अहीं एवा पन युवान मड़या जे ओछिल्ला चार चार रविवार थी अहीं आवी ने स्नान करे छे जनाथी तेमने फरक्पन पड़े हो छे तो आप बच जर पड़ने लगी पहले लाल थी अब वह बायट होगी तोड़ी निकल जाएगी ताप आने लगी तो आप जुई रहा छो के तेमने स्कीन नो प्रॉब्लम छे अने तेवो छिल्ला चार रवीवार थी इन्या आवे छे अने कहवाई छे के आ जे नेचरल गरम पाणी छे तेना थी नाहवा थी चामडीना रोग दूर थाय छे परन्तु पांच रवीवार तमारे सडंग ए पां पड़ियो छे अहीं अमने मड़िया रामजी मंदीर ना महंत जियो छिल्ला चारी सवर्ष थी मंदीर मा सीवा आपे छे तेवो पन कही रहा छे क्या हीनो पाणी छे पवित्र अने आउश्र थी या फक्त गुजरातेज नहीं चार धामनी यात्रा करता लोको पन अहीं आ अजाईबी ने जोवा आवे छे मध्य प्रदेश थी कितलाग प्रवासियों अहीं आवया जियो पन आ जोई ने दंग रही गया जुनागड से होते हुए इधर जा रहा है हम पावगड के लिए पावगड बीच में जो ये किस्तान है क्या ना बता है? टुवा जहां पे गरम पानी है ये अदबुत नजारा जो है मैंने बदरी नाराण में देखा है केदारनात में देखा है और जमनोत्री में देखा है वही नजारा यहां पे है ये भगवान की लिला एक अलगी नजारा है ये अदबुत नजारा है ये गुजरात मा आवी तो अनेक जग्या आवीली छे जियां जमीन मा थी सतत गरम पाणी निकले छे एपची ठेंडी होई गरमी के चो मास्तू त्यारे अपने सवाल थतो हशे कि शा माटे अमुकत जग्या पर गरम अने ठंडा पाणी ना कुंड आवेला छे तो जे बाबत अमने जानवा मडी छे ते अमे आपने जणाविये शा माटे कड़करती ठंडी मा गरम पाणी आवेचे अने केम आ पाणी खुटतू नथी तेनो जवाब अमने जानवा मड़ियो जानकारूनों मानिये तो बाहार ना तापमान नी असर जमीन नी अंदर रहेला पाणी पर नथी थती ठंडी मा भले बाहार माईनस वा तापमान होई परन्तु जमीन नी अंदर पाणी नु तापमान एटलूज रहे चे तेनी पाचल जानकारूनों मानवू चे कि जमीन नी सपाटी नी नी चे ग्रेनाइट पत्थर पण होई शके चे जे पाणी ने गरम राखे चे बिजी एक मान्य ताई पन चे कि जमीन नी अंदर लावा रहेला होई चे तेना ओपर थी जियारे पाणी निकडे चे तो ते गरम आग पर तपेलू होई तेवू थाई जाई चे आ सिवाई पन विग्नान मा तत्थिय चे के एवी जग्याओ पर जियां जमीन मा सलफर अत्वा तो पाणी नो स्थल जियां चे तियां सलफर नी मात्रा वधारे होई तियां पन पाणी गरम थाई जाई चे अने वर्षो सुथी ते गरम मज रहे चे आपना भारत देश सही समगर विश्व मा आवा केटलाई रहस्य माई स्थाडो चे जे न विश्ये विग्नान पन परदो उठावी शक्यू नथी जियारे आ बद्धा रहस्यो मानो सामे आवे चे तियारे कोईपन व्यक्ती अच्रज मा मुकाई जाई चे जो क्या बद्धा कारणों छता अहीं अविरत आवता गरम अने ठंडा पाणी जे एक साथे कुण्ड मा आवता रहे चे तेना रहस्य ने आ सुधी कोई समझी शक्यू न थी लोको तेने आस्था नीरी तेज जुवे चे अहीं लोको स्नान करवाज नहीं परंतु धार्मीक क्रियाव माटे पणा आवे चे अस्थी विसर्जन माटे लोको आम तो हरिद्वार जता हो चे परंतु आ पाणी एटलू पवित्र चे के लोको अहीं आवे चे अने धार्मीक विधी करे चे तुवा ना गरम अने ठंडा पाणी ना जरा उपरांत आस्थर महाभारत कार साथे पन संक्राईलू चे मारी पाचर जी आप जोई रहा चो ते टुवा गरम अने ठंडा पाणी ना जरा आवे ला चे जी आमें आपने पहला ज बताविया चे बस तेना थी थोड़ा डगला तमें आगडवश्चो एटले एक इतिहास नी एक वात साथे तमें रूबरू थाशो कहवाई चे के पांडवो अहीं आवे ले चे जालो आपने बतावू पंज महालमा आवेल टुमागा एक समय आ जंगल विस्तार हतो आजे पन अहीं नाना मोटा पहाड ने व्रुक्षो आवेला चे अहीं जय पांडवो ना पग्रव पढ़या हता तेनी निशानी आजे पन अहीं जुवा मले चे 5 हज्यार वर्ष जुना अवशेशो आजे पन अहीं है आत चे जे साबीती आपी रहा चे के पांडवो अगनातवा सदर्म्यान अहीं आवे आ हता लांबो समय गुजरात ना आ जंगलों मा तेवोई वितावियो हतो जैनी साबीती आपी रही छे अहीं आवे ले भीमनी चोरी अने भीमना पगला जैना दर्शने लोको दूर दूर थी आवे छे तो पांडवो अगनात वासदर्म्यान अहीं आव्या हता ने अहीं अज थाया हता भीमना लगना आप जो इश्रको छो भीमनी चोरी अहीं आवे ले छे ने जैरे मंडप होई छे आपनों जैरे लगना नी चोरी होई छे जैरे चार स्थम्ब बनावा मावता होई छे आ एज चार स्थम्प चे ले पूराणों वक्त ना ए आ स्थम्प चे जी हजुपन अडिखम चे भीमनी चौरी चे आ साथी चे यह भीमना पगला चे कहवामा आवे छे ने के भीम महा काई हता तो तेमना पग कीवा हता इस सवनी जानवामा उच सुकता हश्चे तो आप जोईलो भीमना आ पगला चे भीमना पगला जोई आपने ख्याल आवशे के भीम किटला बढ़वान हता समगर महा भारत मा तेमनी पौराणिक शक्तियों ना खुबजव खान थाया चे सर्व बढ़वान गदा थी पुण वथू बढ़वान भीमनी सर्खामनी कोई ज करिश्रक्तु ना हतु जे तेमना पगला जोईने जख्याल आवेचे इतिहासनी गवाही आपी रहुचे आस्थर जेरीते आप जोई रहा चो अहिए लख्यवामा आवे लूचे भीमनी चोरी औने पाचर चे भीमना पगला कहवामा आवे छे के भीमे अहिया आवी ने लगन करया हता शुँ छे आखी आ कहानी जशोदा बेन पासे थी ज आपने साम भडिये अवे आपने लगना कर साम आपधर घुट्र आखी जशोदाने लिट म कमःई राख έχ एक जशोदा साम दिशेता ह्टी आम तो कहवाई छे के द्रौपदी ये 5 पांच पांडव साथे लगन करया हता परन्तु एवू ते शू कारण हदू जेना कारणे तेमना लगन हीडंबा साथे थाया ते पन आपने चनाविये पांडवुना प्रथम अगनात्वास दर्म्यान भीम पुदाना भायू साथे रहा आसमय दर्म्यान भीम नो साम नो हीडंब अने हीडंबा नामना राक्षस भाय बहन साथे थायो राक्षस उनी कूरकूर साथे नी दुश्मनावट ने लिधे हीडम बे तेनी बहने भीम ने तेनी जाड माँ फशाववा कहिउं परantullen भीम अने हीडम बाँ एक बीजा तरफ आकर्शित थे गया अनि त्यार बाद भीमे हीडमबा साथे लगन कर्या जे चौरी मां भीमे हीडमबा साथे साथ फीरा फर्या हता एज आ चौरी छे अमें जेटलो आ जग्या विशे जानता गया तेम तेम अमने केक नवोज जानवा मड़ियो अहीं श्रिवजी उप्रांत अलगलक देवना मंदिर पण आविला चे जनी रोज पूजा थाई चे आम तो आ जंगल विश्तार चे जंगल विश्तार नी वच्चे च आ स्थढ आवेलू चे अने आप जोई शको चो कि जुना आ पत्थरो पण छे जे वर्षो जुना चे खबर नथी ए शोधू कदाच जरूरी चे कि केटला वर्ष जुना आ पत्थर चे पत्थर उपर क्यांक्यांक तमने नाम लखेला पन जुवा मड़ी रहा चे त्या नाम लखेला चे ज्यारे मैं यह पूछी वे जानवानू पर प्रहत्ना करें कोना नाम चे त्यारे कोई के मने कहीं कि बाजू मां समर्शान आवेलू चे एटले जेन पन देहान थतू होई तो टेमना नाम कोई लखेला लखेला और याद गिरी माटे पोताना नाम पन पर पत्थरों पर कोत्री ने जत्तू होई छे पर नतू आ पत्थरों आपने बतावाय चे शे जे वर्शो जुना चे और हांके ऑन मढ़ीला रहा होँ चे आप सुन्दर कोतर्णी वाडी वर्षू जुनी आ मुर्थी पन आप जुई रहा चो एले ज्यारे पन आप कदा चेह आउशो तो एती हास साथे रोबरू थाशो एवात चोकस छे अने जितला तमें आगड जानवानों प्रहत न करशो कईक ने कईक नवी बाबत आपने जानवा मर्शे पोतानों बाड़क कौने प्रियन होई अही एवी मान्यता चे के जो बाड़क बीमार थाई तो अहीनी मानता मानवा थी ते बाड़क साजू थाई जाई चे माटे चौल क्रिया करावी अने लोको तेमनी बाधा पन पून करवा माटे अही आवता होई चे अम अन्दीर इटलू महत्वा चे के यहां तमे कोई भी बाधा राखो के बाड़क नानू होई ते आरे बीमार वारे गड़िये थातू हैने तमेना वाड़ू तरवानी जो बाधा राखो तो यी तैयारी माने साजू थाई जाई चे लोको आ पौराणीक जग्या उपर घणी आस्था ने शद्धा साथे आवता होई चे आने कहवाई चे के मानो तो बध्धूच होई चे मारी प्याचर आप जोई रहा चू अहीं किला पत्थर पड़िया चे ने पत्थर नी उपर आ पत्थर चे एक्चूली लोको माने चे कि आ पत्थर नी उपर जिटला पत्थर आपने मुकवा मा आवे एटला मारनू घर थतू होई चे ने आरी ते लोको घर बनावता होई चे तो एक पत्थर नी उपर बी जो पत्थर मुके चे अने त्यारबाद लोको माने चे के जितला माड़नों तेवे घर बनावों होई तेमनी इच्छा होई एटला पत्थर मुकी अने तेवों मानता मानता होई चे के आटला माड़नों मारू घर बने जो कि अहीं आवता लोको माने चे कि आ स्थर ने स्वच राखवानी जरूर चे जो कि तेनी जवाबदारी पन आपनी पोता नीच रहेली चे कि यहां रोजना लगबग त्रोन थी चार ट्रावेल स्वरोजनी ट्रावेल करे चे रोजनू आरजू बाजूनू पबलिक भी एतलू आवे से कि यहां अगड स्वच्चता थोड़ी जाडवी बहु जरूरी चे आ जग्या डेवलप थसे तो बहु सारा मा सारी यहां अगड पवीत्र स्थर बनी सक्से कि जेना थी आगड ना फ्यूचर ने आपड़े इंगर डेवलप करी सक्सू पंचमाल गोधरानू नाम थही सके उजे आ जग्या थी अंतमा इटलूच कैश्णू कि आवी जे पवरानीक जग्या ओछे तैने विक्सावानी खास जरूर छे ने खासकरी ने जे पन प्रवासी आवता होई चे तेओ ये पन गंतकी न करवी जोई ये स्वचता जाडववानी खास जरूर छे आशा रखिए कि आज नो आ एपिसोड आपने पसंद आवे हो शे न जो पसंद आवे होई तो जरूर थी आज इस थर छे तैनी मुलाकात ले जो कैमेरामेन प्रकाश्र साथे संध्या पंचाल न्यूज 18 गुजराती टुवा 51 शक्तिपीट महोचसव 2023 नो शुभारम उध्योग विबागना कैबिनेट मंत्री वहिवटी तंत्र अनि साधु संतो द्वारा दि प्रज्वलित करेने 51 शक्तिपीट महोचसव नो प्रारम करावायो 51 शक्तिपीट परिक्रम महोचसव नो आस्ती प्रारम थायो 52 शक्तिपीट महोचसव नो शुभाय यात्रा शक्तिपीट महोचसव नो शक्तिपीट महोचसव नो प्रारम थायो 53 शक्तिपीट महोचसव नो प्राम थायो केसुडा ना रंगोती होली दुलेटी नो तैवार वदु रंगिन बने चा एक तरफ लगन सरानी मौसम खिली चा तो बिजी तरफ होली दुलेटी दस्तक दे रही चा आ तमाम संयोग ने कलरफुल बनावे चे केसुडो आवर रुडो केसुडो अमरेली जिल्ला मा पन ठेक ठेकाने खिली उठेओ छा सद भागी अमरेली जिल्लाना गीरपन्तेग मां केसुडो आजे पन सोले कड़ाये खिली उठेचे केसुडो अयुर्वेद प्रमाने कुद्रते आपेली अनुपम भेडचे केसुडो अनेक रोग माटे संजीवनी जडी बुट्टिती जराय कम नती जोके हवे आपने सव अलोपेथिक दवाव तरफ वढ़्या चीए जैना कारणे आवी अदभूत आउशदियो विशे लोकोने जानकारी पन उचीचे तरे अमरेली आउवेदिक दवाखाना वईद दिक्षिता पंडेरी ए केसुडो अना विविद उप्योगो फायदाओ विशे जानकारी आपी केसुडो ए मात्र कवियो कि आउवेद ना चाहको माटे प्रिया चे एवु नती केसुडानु धार्मीक महत्वपन इटलूज चे मानव जात माटे अद्भुत उप्योगी ओ केसुडो हवे दिमे दिमे स्मित विस्तारों माज जुवा मलाई चे अना दी कालधी केसुडाना फूलो ने तेमाथी बनावेला रंगोती होले धुलेटी उजववानी परंपरा रहली चे तेहवारों मा बजार मा केसुडानी सारी मांग रहे चे तेना पाननो उप्योग दशका पहला जम्वा माटेना पडिया पत्राडा बनावामा थतो हतो केसुडानू मुल्य वर्धन करिने घणी काम्पनियों तेमादी सांदरिय प्रसाधन अउश्यतियों बनावे चे